बेहतर दिखने के लिए कपड़े पहनने से ज्यादा जरूरी है आपका कॉन्फिडेंट दिखना। आत्मविश्वास से भरे हुए लोग भीड़ में भी अपनी अलग छाप छोड़ने में कामयाब रहते हैं, लेकिन कई बार जीवन में असफलताओं के आने और कई दूसरे कारणों से लोगों का कॉन्फिडेंस कम होने लगता है। इससे हमारा मन कई बातों में उलझ जाता है, जैसे खोए हुए आत्मविश्वास को कैसे हासिल करें, कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाएं, कॉन्फिडेंस से बात कैसे करें। अगर आप भी इन्हीं सवालों से घिरे हुए हैं तो आज की इस video में हम इस बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। ऐसी ही जानकारी पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और बताते हैं शुरू से। नंबर वन, खुद को करें विजुअलाइज। एक व्यक्ति पहले मन से बदलता है और बाद में उसकी बाहरी पर्सनालिटी। इसीलिए कॉन्फिडेंस हासिल करने के लिए एक लक्ष्य का होना बेहद जरूरी है। जैसे आप खुद को पांच साल बाद किस मुकाम पर देखना चाहते हैं, उस बारे में सोचें। खुद को बतौर टीचर, डॉक्टर, वकील या जो भी आप बनाना चाहते हैं या बनना चाहते हैं उसकी कल्पना करें। ऐसा करने से आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, करके देखिए। नंबर टू, अपने आप से पूछें सवाल। आप क्या बनना चाहते हैं या क्या करना चाहते हैं, ये खुद से बेहतर और कोई नहीं जान सकता। कई लोग बेमन से काम करते हैं और इस वजह से भी आत्मविश्वास गिरता है। इसीलिए आप अपनी अंतरात्मा से सवाल पूछें कि क्या आप उस काम को करने के लिए सही हैं। इसके अलावा आपके अंदर वो कौन से गुण हैं या क्षमता है जिससे आप दूसरों को टक्कर दे सकते हैं, इसे एनालाइज करें। नंबर थ्री, जीत को करें मुट्ठी में। जब जिंदगी में चीजें सही चलती हैं तब अपने आप ही कॉन्फिडेंस आ जाता है, मगर लाइफ में नाकामयाबी के आते ही आत्मविश्वास डगमगाने लगता है। ऐसे हालात में मन को सकारात्मक रखना बहुत जरूरी है। उस समय शख्स को हमेशा जीतने की तरफ फोकस करना चाहिए, असफलताओं की ओर ध्यान नहीं देना चाहिए। साथ ही आपने जो भी चीजें अपनी मेहनत से हासिल की हैं उनके बारे में सोचिए। ऐसा करने से आपको बहुत अच्छा लगेगा। नंबर फोर, सेल्फ केयर है जरूरी। कई बार शारीरिक या मानसिक रूप से अनफिट होने पर भी कॉन्फिडेंस में कमी आती है। इसीलिए आत्मविश्वास हासिल करने के लिए खुद का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आप अपनी डाइट के साथ-साथ अपने दिमाग को तरोताजा रखने का काम करें। सुबह के समय मेडिटेशन और योगा करने से मानसिक तौर पर राहत मिलती है, जबकि बाहरी पर्सनालिटी को बेहतर बनाने के लिए अच्छे कपड़े पहनना और सेल्फ ग्रूमिंग वाकई में जरूरी है। नंबर फाइव, छोटे गोल्स सेट करें। कई बार जरूरत से ज्यादा काम का प्रेशर लेने पर भी निराशा आने लगती है। इसीलिए आत्मविश्वास हासिल करने के लिए लाइफ में छोटे-छोटे गोल सेट करने चाहिए। इससे आप अपने लक्ष्य को जल्दी हासिल कर सकेंगे। साथ ही छोटी-छोटी जीत आपको ज्यादा खुशियां देंगी। यही चीजें आपको बड़े लक्ष्य को हासिल करने में मदद करेंगी। इससे आप अंदर से खुद को कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। नंबर सिक्स, खुशी में छिपा है राज। कोई भी व्यक्ति तभी कॉन्फिडेंस बन सकता है जब वो अंदर से खुश हो। कई बार सारी सुख सुविधाएं होने के बावजूद हमें अच्छा नहीं लगता है। इसकी वजह आत्मविश्वास का ना होना है।
ऐसे में खुद को रिलैक्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा समय नेचर के साथ बिताएं और हर वो काम करें जिससे आपको अंदर से अच्छा लगता है। इससे आपकी सोच सकारात्मक बनेगी और इसके अलावा कोशिश करें कि दूसरों की निस्वार्थ भाव से मदद करें या उनके बारे में अच्छा सोचें। ऐसा करने से भी आपको खुशी मिलेगी। नंबर सेवन, हर दिन ट्राई करें कुछ नया करने की। रोजाना एक काम करते हुए भी अक्सर बोरिंग हो जाता है। इससे भी आत्मविश्वास में कमी आती है। इससे बचने के लिए हर दिन कुछ नया ट्राई करें। इससे आपको अपनी दूसरी क्षमताओं के बारे में पता चलेगा। जब आप नए काम में सफलता हासिल करेंगे तो आपको खुशी महसूस होगी। इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। नंबर एट, एक्सरसाइज भी है एक जरिया। मानसिक विकास के साथ ही शारीरिक रूप से बेहतर बनना भी आत्मविश्वास हासिल करने का बहुत अच्छा जरिया है। खासतौर पर पुरुषों के लिए एक अच्छी बॉडी उन्हें कॉन्फिडेंट बना सकती है। इससे आप भीड़ में अलग दिखने के साथ ही सकारात्मक भी महसूस करेंगे, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो इससे ब्लड फ्लो बढ़ता है, साथ ही शरीर को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है। नंबर नाइन, गलतियों को स्वीकारने की क्षमता रखें। एक इंसान तभी बड़ा बनता है जब अपनी गलतियों को स्वीकारने की क्षमता रखता है, क्योंकि कई बार अपनी गलतियों से बचने के लिए हम झूठ बोलते हैं या उस काम को करने से बचते हैं। इससे हमारा आत्मविश्वास डगमगाता है। इसीलिए अपनी सोच को बदलें और चीजों को एक्सेप्ट करना सीखें, क्योंकि कोई भी शख्स परफेक्ट नहीं होता है। नंबर टेन, खुद पर रखें भरोसा। Have faith on yourself. एक व्यक्ति तभी कामयाब बन सकता है जब उसे अपने आप पर भरोसा हो। कॉन्फिडेंस हासिल करने के लिए अपनी एक विचारधारा होना भी बहुत जरूरी है। आप में खुद के लिए निर्णय को सही साबित करने और उस पर अड़े रहने की काबिलियत होनी चाहिए। जब आप अपनी निगाहों में उठेंगे तभी दुनिया आप पर एतबार कर सकेगी। कॉन्फिडेंस हासिल करने के लिए बाहरी और आंतरिक पर्सनालिटी पर काम करना बहुत जरूरी है। साथ ही अपनी गलतियों को स्वीकारने और खुद को खुश रखने की कोशिश करें, क्योंकि असफलताओं के बाद ही जीत हासिल की जा सकती है। दोस्तों, आपके क्या विचार हैं इस video के बारे में नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक करने के साथ-साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में जरूर शेयर करें और ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए।